नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mazid science पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं टोक्यो पैरालंपिक 2020 पर आधारित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले competition exam में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam. तो दोस्तों, यह तो आप सभी को पता ही है कि टोक्यो पैरालंपिक का समापन हो चुका है, इससे जुड़ी हम इस वीडियो में बातें करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टोक्यो पैरालंपिक की कुछ महत्वपूर्ण बातें, उसके बाद हम जा, जानेंगे कि टोक्यो पैरालंपिक 2020 से क्या क्या प्रश्न बन सकते हैं, इन सभी के बारे में भी हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं। टोक्यो ग्रीष्मकालीन यानी पैरालंपिक 2020 का आयोजन जापान की राजधानी टोक्यो में किया गया है। टोक्यो ओलंपिक का उद्घाटन जापान के सम्राट नारुहितो के द्वारा किया गया था। इस पैरालंपिक की मशालधारी सुनसुके उचिदा, करीन मोरिसाकी और यूई कामिजी है। 2021 में आयोजित हुआ टोक्यो पैरालंपिक 2020 का सोलहवां संस्करण आयोजित किया गया। यानी आपका जो कोविड 19 की वजह से पैरालंपिक 2020 का आयोजन किया जाना था, लेकिन 2020 में इसका आयोजन किया गया, तो इसलिए 2020 में आयोजित हुआ टोक्यो पैरालंपिक 2020 का सोलहवां संस्करण आयोजित हुआ है। इससे पहले 2016 में पैरा ओलंपिक आपके रियो डी जनेरियो में हुआ था। और अगला जो संस्करण होगा आपका पैरा ओलंपिक का, वो 2024 में पेरिस यानी फ्रांस में किया जाएगा। 24 अगस्त से 5 सितंबर तक चलने वाले पैरालंपिक में खेलों के दौरान यानी एक देशों ने इसमें भाग लिया और लगभग 4500 खिलाड़ी इसमें शामिल थे और इसमें 22 खेलों की 540 स्पर्धाओं में हिस्सा लिया गया है। इसमें भारत की तरफ से अब तक का सबसे बड़ा दल हिस्सा लिया गया और भारत ने नौ अलग अलग खेलों के लिए कुल चौवन खिलाड़ियों ने पदक के लिए अपना जोर लगाया है। टोक्यो सत्तावन साल बाद यानी दूसरी बार पैरालंपिक खेलों की मेजबानी करने वाला पहला शहर बन गया है। केंद्रीय खेल मंत्री यानी अनुराग ठाकुर और गृह मंत्री, गृह राज्य मंत्री निशित प्रमाणिक ने 2020 टोक्यो ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक खेलों में भारत के पैरालंपिक खेलों के लिए थीम सॉन्ग्स यानी कर दे कमाल तू लॉन्च किया था। दिव्यांग क्रिकेट प्लेयर संजीव के सिंह के द्वारा इस गाने की रचना और इसे गाया गया था।
टोक्यो पैरालंपिक ने भारत में ने कुल 19 पदक जीते हैं, जिसमें से भारत के द्वारा पाँच स्वर्ण पदक, आठ रजत पदक और छह कांस्य पदक भारत के द्वारा टोक्यो पैरालंपिक 2020 में जीते गए हैं और इन 19 पदकों के साथ भारत 24वें स्थान पर रहा है। टोक्यो पैरालंपिक के समापन समारोह में भारतीय ध्वजावाहक के रूप में अवनी लेखरा बनी है। टोक्यो पैरालंपिक 2020 आयोजन कहाँ किया गया था? जापान की राजधानी टोक्यो में। कब से कब तक हुआ? 24 अगस्त से 5 सितंबर तक इसका आयोजन किया गया। कौन से सोलहवें नंबर का ये संस्करण था? शुभंकर क्या था इसका? सोमाइटी। ध्वज की लंबाई कितनी होती है राष्ट्रीय अपनी भारत की, यानी टू रेसो थ्री। और थीम क्या थी? पंखों की उड़ान। लोगों में आपके पाँच छल्ले होते हैं। कुल कितने देश थे? एक सौ तिरसठ देशों ने भाग लिया था। स्टेडियम का नाम था न्यू नेशनल स्टेडियम, मसाल थी सकुरा। कुल खेल कितने थे? 22 खेल इसमें शामिल थे। 2020 का पहला स्वर्ण पदक जीता था ऑस्ट्रेलिया की प्रे ग्रीको के द्वारा जीता गया था। और पैरालंपिक संस्थान है आईपीसी यानी अंतर्राष्ट्रीय पैरालंपिक समिति। मुख्यालय कहाँ पे है इसका? बोन यानी जर्मनी में। वर्तमान अध्यक्ष है इसके एंड्रयू पार्सन्स। आधिकारिक भाषा है अंग्रेजी, स्पेनिश और जर्मन। अब बात कर लेते हैं कि कौन सा देश किस नंबर पर रहा है और भारत का क्या स्थान रहा है टोक्यो पैरालंपिक 2020 में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि पहले नंबर पर चीन रहा है, जिसने कुल 207 पदक जीते हैं, जिसमें से छियानवे गोल्ड और 60 रजत और इक्यावन कांस्य पदक जीतने के बाद चीन पहले नंबर पर कायम रहा और इसने कुल कितने पदक जीते? 207। दूसरे पर रहा है ग्रेट ब्रिटेन, जिन्होंने 41 गोल्ड, 38 रजत और 45 कांस्य पदक जीते, यानी कुल इसके द्वारा 124 पदकों को जीता गया है। तीसरे नंबर पर है आपके संयुक्त राज्य अमेरिका, जिसके द्वारा कुल 104 पदक जीते गए, जिसमें से सैंतीस गोल्ड, 36 रजत और 31 कांस्य पदक शामिल है। चौथे पर है आरपीसी, पांचवें पर है नीदरलैंड। और बात करते हैं भारत की। भारत का स्थान रहा है चौबीसवें नंबर पर। कुल कितने पदक जीते गए? 19 पदक जीते गए, जिसमें से पाँच गोल्ड है, आठ इसमें है आपके सिल्वर और छः है आपके ब्रॉन्ज। यानी कुल भारत के द्वारा टोक्यो पैरालंपिक में 19 पदक जीते गए, जो कि भारत में पैरालंपिक के अब तक के सबसे ज़्यादा पदक है। चौबीसवें नंबर पर भारत की पोजीशन रही है।
टोक्यो ओलंपिक में भारत यानी कुल पदक कितने? 19, जिसमें पाँच स्वर्ण, आठ रजत और छह आपके कांस्य शामिल है। पोजीशन रही चौबीसवें नंबर की। उद्घाटन ध्वजावाहक कौन थे? टेकचंद, जो कि भाला फेंक से संबंधित थे। समापन ध्वजावाहक कौन थे? अवनी लेखरा, किससे संबंधित है? शूटिंग से। पहला पदक किसने जीता था? भाविना बेन पटेल के द्वारा जीता गया था सिल्वर पदक। और पहला स्वर्ण पदक किसके द्वारा जीता गया 2020 का? अवनी लेखरा, जो कि शूटिंग से संबंधित है। और पहली नौकायान खिलाड़ी कौन रही है? प्राची यादव। अब बात कर लेते हैं टोक्यो ओलंपिक 2020 से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। पैरालंपिक 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? जापान की राजधानी टोक्यो में। टोक्यो पैरालंपिक 2020 का कौन सा संस्करण था? तो ये सोलहवें नंबर का संस्करण रहा है। पैरालंपिक का पंद्रहवां संस्करण आयोजित किया गया था, तो कहाँ पे किया गया था? रियो डी जनेरियो, यानी 2016 में पंद्रहवां संस्करण किया गया था। पैरालंपिक का सत्रहवां संस्करण कहाँ आयोजित होगा? यानी पेरिस, यानी फ्रांस में 2024 में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, टोक्यो पैरालंपिक 2020 का आयोजन कब किया गया? तो दोस्तों ये 24 अगस्त से शुरू हुए थे और 5 सितंबर को समापन हुआ। तो टोक्यो पैरालंपिक 24 से 5 सितंबर तक चले हैं। टोक्यो पैरालंपिक 2020 में कितने देशों ने भाग लिया? तो एक देशों के द्वारा टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भाग लिया गया है। टोक्यो पैरालंपिक 2020 में एक देशों ने कितने खेलों में भाग लिया? तो कुल खेल थे आपके 22 खेल। टोक्यो पैरालंपिक में भारत की ओर से कितने खिलाड़ी थे? तो भारत की ओर से थे 54 यानी चौवन खिलाड़ियों ने भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो कितने वर्ष बाद पैरालंपिक खेलों को दूसरी बार आयोजित करने वाला पहला शहर बन गया है? तो दोस्तों यह बन गया है सत्तावन वर्ष के बाद, जो कि टोक्यो आपका पहला शहर बन गया है जिसने सत्तावन वर्ष के बाद पैरालंपिक खेलों में दूसरी बार आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2020 का शुभंकर क्या था? तो दोस्तों इसका था सोमाइटी, यानी इसका 2020 का शुभंकर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2020 का पहला स्वर्ण पदक किसके द्वारा जीता गया? तो दोस्तों यह जीता गया था पेगे ग्रीको के द्वारा, जो ऑस्ट्रेलिया से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2020 में सबसे ज़्यादा पदक किस जीतने यानी किस देश ने जीते? तो ये जीते गए चीन देश के द्वारा, कुल कितने? 207 पदक जीते गए। टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत का कौन सा स्थान रहा? चौबीसवें नंबर का। कुल पदक कितने जीते? 19 पदक जीते गए। टोक्यो पैरालंपिक 2020 के उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजावाहक कौन थे? तो कौन थे? टेकचंद, जो किससे संबंधित है? भाला फेंक से।
टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत के लिए पहला पदक किसने जीता था? तो यह जीता गया था भाविना बेन पटेल के द्वारा, जो किससे संबंधित है? टेबल टेनिस से। कौन सा पदक जीता था? रजत पदक जीता गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने जीता? तो दोस्तों यह जीता गया था अवनी लेखरा के द्वारा। किससे संबंधित थी? शूटिंग से संबंधित थी। टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत की पहली नौकायन खिलाड़ी कौन बनी है? तो दोस्तों प्राची यादव, जो कि आपकी टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत की पहली नौकायन खिलाड़ी बनी है। नेक्स्ट आपका टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो दोस्तों 19 पदक जीते गए, जिसमें से 5 स्वर्ण पदक, 8 रजत पदक और 6 कांस्य पदक शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत के किस खिलाड़ी का पदक अघोषित कर दिया गया? तो दोस्तों यह किया गया था विनोद कुमार का, जो किससे संबंधित है? डिस्कस थ्रो से संबंधित है और इन्होंने कांस्य पदक के लिए जीता था, लेकिन पदक यह इसका घोषित कर दिया गया। नेक्स्ट है, पैरालंपिक में भारत को तीरंदाजी में पहला पदक किसने दिलाया? तो दोस्तों यह दिलाया गया हरविंदर सिंह के द्वारा, जो किस कौन सा पदक दिलाया? कांस्य पदक दिलाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरालंपिक में भारत को बैडमिंटन में पहला स्वर्ण पदक किसने दिलाया? तो दोस्तों यह दिलाया गया प्रमोद भगत के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरालंपिक खेलों में पदक जीतने वाले पहले आईएएस अधिकारी कौन बने हैं? तो दोस्तों ये बने आपके सुहास यतिराज, जो जिन्होंने बैडमिंटन में रजत पदक जीता है, जो कि पैरालंपिक में पदक जीतने वाले पहले आईएएस अधिकारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक में प्रथम बार किस गेम को शामिल किया गया? तो बैडमिंटन को और ताइक्वांडो को, यानी इन खेलों को टोक्यो पैरालंपिक में पहली बार शामिल किया गया है। टोक्यो पैरालंपिक में पहली बार कितने देश पहली बार भाग ले रहे हैं? तो दोस्तों पाँच देश ऐसे हैं जो टोक्यो पैरालंपिक में पहली बार भाग ले रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2020 की थीम क्या है? तो दोस्तों इसकी थीम थी पंखों से उड़ान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2020 के समापन समारोह की भारतीय ध्वजावाहक कौन थी? तो अवनी लेखरा थी आपकी टोक्यो पैरालंपिक 2020 के समापन समारोह की ध्वजावाहक, लेकिन उद्घाटन में थे टेकचंद। अब बात कर लेते हैं टोक्यो पैरालंपिक गेम्स पदक विजेता यानी भारत के खिलाड़ियों की सूची, यानी स्वर्ण पदक किसने जीता, रजत पदक किसने जीता और कांस्य पदक किसके द्वारा जीता गया है, यह भी हम जान लेते हैं।
तो सबसे पहले बात करें हम स्वर्ण पदकों के बारे में। तो अवनी लेखरा के द्वारा women's ten metre air pistol में अवनी लेखरा के द्वारा स्वर्ण पदक जीता गया है, जो कि शूटिंग एस एच वन से संबंधित थी। दूसरे पर है सुमित अंतिल, जिसने मेंस जेवलिन थ्रो में एफ सिक्सटी फोर में स्वर्ण पदक जीता है। तीसरे पर है मनीष नरवाल, जिसके द्वारा यानी P four mixed fifty metre pistol S H one में स्वर्ण पदक जीता गया है। नंबर चार पर है प्रमोद भगत, जो बैडमिंटन के मेंस सिंगल से संबंधित है, जिन्होंने एस एल थ्री में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट है पाँचवें नंबर के कृष्णा नागर, जिसके द्वारा बैडमिंटन मेंस के सिंगल एस एच सिक्स में स्वर्ण पदक जीता गया है, यानी कुल पाँच स्वर्ण पदक जीते गए। नेक्स्ट है रजत पदक विजेता की खिलाड़ियों की सूची। तो रजत पदक किसने जीता है? भवानी बेन पटेल के द्वारा, जो कि वुमेन सिंगल्स टेबल के टेनिस के क्लास फोर में इसके द्वारा रजत पदक भी जीता गया है। सेकंड है निषाद कुमार, जो मेंस हाई जंप से संबंधित, जो टी फोर्टी सेवन में रजत पदक जीता गया। थर्ड पे है देवेंद्र झाझरिया, जो कि मेंस जेवलिन थ्रो से संबंधित, इन्होंने एफ फोर्टी सिक्स में रजत पदक को जीता है। नंबर चार पे है योगेश कथुनिया, जिन्होंने मेंस डिस्कस थ्रो के एफ फिफ्टी सिक्स में रजत पदक जीता। नंबर पाँच पर है सिंहराज अधाना, जो कि पी फोर मिक्स्ड इवेंट में यानी fifty metre pistol S H one में रजत पदक भारत की झोली में ढाला। छठे नंबर पर है मरियप्पन थंगावेलु, जो कि मेंस हाई जंप के टी सिक्सटी थ्री से संबंधित है। सातवें पर है आपके प्रवीण कुमार, जो मेंस हाई जंप के टी सिक्सटी फोर से संबंधित है। आठ पर है सुहास एल यतिराज, जो बैडमिंटन मेंस सिंगल के एस एल फोर से संबंधित है, यानी कुल आठ खिलाड़ियों के द्वारा रजत पदक को जीता गया है। अब बात करेंगे कांस्य पदक विजेता खिलाड़ियों के बारे में। कांस्य पदक में आती है पहले नंबर पर सुंदर सिंह गुज्जर, जिन्होंने मेंस के जेवलिन थ्रो यानी एफ फोर्टी सिक्स में यानी कांस्य पदक भारत को दिलाया। दूसरे पर है सिंहराज अधाना, जिन्होंने मेंस के ten metre air pistol shooting में कांस्य पदक जीता है। नंबर तीन पर है शरद कुमार, जो men's high jump T sixty three से संबंधित है। और नंबर चार है अवनी लेखरा, जो कि women's fifteen metre rifle three position shooting S H one से संबंधित है। नंबर पाँच पर है हरविंदर सिंह, जो कि मेंस इंडिविजुअल रिकवर्स आर्चरी से संबंधित थे। और नंबर छः आपके मनोज सरकार, जो कि बैडमिंटन मेंस के सिंगल एस एल थ्री से संबंधित है।
अब बात कर लेते हैं टोक्यो पैरालंपिक खेलों में दो पदक यानी दो खिलाड़ियों के द्वारा जीते गए। तो टोक्यो पैरालंपिक खेलों में भारत के दो एथलेटिक्स ऐसे रहे हैं जिन्होंने दो दो पदक अपने नाम किए हैं। इनमें से पहले है शूटर अवनी लेखरा, जिसके द्वारा निशाने निशानेबाजी की अलग अलग प्रतियोगिता में गोल्ड और ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया गया है। नंबर दो पर थे जबकि यानी पुरुष निशानेबाजी सिंहराज अडाना, जिसके द्वारा इसके द्वारा भी दो पदक जीते गए, जिसमें से एक सिल्वर और दूसरा ब्रॉन्ज मेडल शामिल है। 2020 के रियो पैरालंपिक खेलों में भारत ने कुल चार पदक जीते थे, लेकिन इसके करीब पाँच गुने अधिक पदक भारत ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में जीते। तो भारत ने टोक्यो पैरालंपिक की शुरुआत से पहले से इन खेलों में कुल 12 पदक जीते हुए थे, लेकिन जापान की राजधानी पैरा एथलीट्स की प्रतिभा की बदौलत से भारत में यह संख्या अब 31 हो गई, यानी 12 पहले थे, 19 अब की बारह आ गए, तो टोटल संख्या हो गई 31। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।